भाई ये नन्ना सबालक कौन है जिसका इतना कोमल सरीर परंतु इसके पाउं में एक जूती तक नहीं ये जिस जमीन पर खड़ा है वो कितनी खुरदरी है तभी पानवाले ने कहा भाई खान साहब इसका नाम श्याम है और अगर इसके इतने ही फिक्र है तो आप ही इसके सरदय को छूब गई फिर क्या था दूसरे ही दिन हाथ हुमें नन्ने श्याम के चर्ण पादुका लिए वे उसी पानवाले से पूछते हैं बताओ कहां मिलेगा श्याम चर्ण पादुका लेकर सबसे पूछ रहे रस खान बताओ कहां मिलेगा श्याम पानवाले ने देखा कि यह तो सचमुछ ही चर्ण पादुका लेकर आ गया उसने अपना पला ज़ाडते हुए कहा देखो भाई यह नन्ना बालक यहां तो तुम्हें नहीं मिलेगा सायद कहीं और मिल जाए जाकर किसी दूसरे से पूछते क्यों नहीं उस नन्हे श्याम की सूरत को अपने दिल में बसाए खान साहब चल पड़ते हैं और रास्ते में आने जाने वाले हर व्यक्ति से पूछते हैं वो नन्हा सावालक है सावली सी सूरत है बाल घुंघराले उसके पहनता मोर मुक्ट है नैन उसके कजरारे हाथ नन्हे से प्यारे पांधे पैजनिया पग में बड़े दिल कश्य है नजारे खायल कर देती है दिल को उसकी एक मसकान बताओ कहां मिलेगा शाम स्रेक्रिष्ण ने देखा कि यह भाव मुझे नन्हे स्याम के रूप में ढूंड रहा है वह तो मुझे इस रूप में पहचान भी नहीं पाएगा तभी वे एक साधारन र्यक्ती का रूप धारन कर खान जी के पास जाकर सारी बातों को सुनने के पश्यात उनसे कहते हैं समझ में आया जिसका पता तुम उच्छ रहा है वो है पाती पिहारी जिसे तू ढूंध रहा है कहीं वो शाम कहाता कहीं वो कृष्ण मुरारी कोई सांवरिया कहता कोई गो वरधन धारी नाम हजारों ही है उसके कई जगह में धाम उस भाले व्यक्ती ने खान जी को ब्रिन्दा बन जाने को कहा फिर क्या था मानो मुसाफिर को मंजिल मिल गई हो बिना खाए पिए लगातार चलते हुए खान साहब व्रिन्दा वन में कृष्ण के मंदर तक जाप पहुंसते हैं पागलों जैसी हालत हाथों में जूते लिए अन्य समुदाय के होने के कारण मंदर के पुजारियों ने उन्हें अंदर आने से मरा कर दिया नन्हें स्याम से मिलने की आज लिए खान साहब रो पड़े मुझे ना रोको भाई मेरी समझो मजबूरी शाम से मिलने दे दो बहत है काम जरूरी सीड़ियों पे मंदिर के डाल कर अपना डेरा कभी तो घर के बाहर शाम आएगा मेरा इंतिजार करते करते ही सुबह से हो गई शाम बता वो कहां मिलेगा शाम बता वो कहां मिलेगा शाम खान सहक के मन में नन्धे स्याम से मिलेने की आज थी इसे विश्वास के साथ वे वही मंदिर की सीड़ियों पर रात भर बैठे रहें जाग कर रात बिताई भोर होने को आई तभी उसके कानों में कोई या हट सी आई वो आगे पीछे देखे वो देखे ताए बाए वो चारों पूरे ही देखे नजर कोई ना आई छुकी नजर तो कदमों में ही बैठा नन्हा शाम बताओ कहां मिलेगा शाम उस नन्धी स्याम के जैसी छवी भव्त खान जी ने अपने हरवय में बसाई थी ठेक वैसी ही उन्होंने अपने सामने पाया खुशी से गदगद होकर गोद में उसे उठाया लगा कर के सीने से बहुत ही प्यार लुटाया पादु का पहनाने को पाउँ जैसे ही उठाया नजारा ऐसा देखा कलेजा मूँ को आया काटे चुब चुब करके खायल हुए तिनन है पाउँ बताओ कहा मिलेगा शाम पाउँ बताओ कहा मिलेगा शाम बताओ कहा